जनता जनारण ने सरकार क्या होती है? सरकार क्यों होती है? सरकार किसके लिए होती है? सरकार कैसे काम करती है? इसको पहली बार अनुभव किया है वरना जनता और सरकारों के बीच में एक खाई की व्यवस्था ही बनी हुई थी हमने उसको पाठ दिया है हमने सबका प्रयास का मंत्र देश को नई उचाई पर ले जाने के लिए चरितार्थ करके देखा है साथियो एंडिये सरकार में हम अगले दस साल में मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ कह रहा हूँ अगले दस साल में गुड़ गवर्नांस विकास नाहरीकों के जीवन में quality of life और मेरा व्यक्तिका दुरुप से एक बहुत बड़ा ड्रीम है मैं लोग तंतर की समरुद्वी को जब सोचता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि सामान्य मानवी के जीवन में से और खास करके मध्यमबर उच्य मध्यमबर कर उनके जीवन में से सरकार की दखल जितनी कम हो उतनी लोक्तंत्र की मजबूती है और आज के टेकनोलोजी के यूग में बहुत आसानी से हम वरना एक दिन में दस काम हो तो दस अलग-अलगो सारी चीज़े मांगेगे विकास का नया अध्याय लिखेंगे जनता जरारदन की भागीदारी का नया अध्याय लिखेंगे और सम मिलकर के विक्सीज भारत के सपने को साकार करके रहेंगे साथ यह एंडी एक में और मैं अगर विस्तार से कहूं तो सदन में किसी भी दल का कोई भी जड़ प्रतिनीदी होगा मेरे लिए सब बराबर है जब मैं सब्ता प्रयास की बात करता हूँ तो मैं सदन में भी चाहिए वो लोग सभा हो या राच सभा हो हमारे लिए सब बराबर है और यही एक बाव है जिसके गारा तीस साथ से एंडी एलाइंस मजबूती के साथ आगे बढ़ा है अपना प्रया कुछ नहीं है सब को गले लगाने में हमें कभी कोई कमी नहीं रखी है उसी का प्रयाब है कि जनता का विश्वास भी जीत पाते हैं